नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे हम बोल रहे हैं CGPSC Mains आंसर राइटिंग। आज का ये जो वीडियो है मेरा, जो mains answer writing paper three part three का जो है, जिसमें हम छत्तीसगढ़ के इतिहास या History Of Chhattisgarh को देखते हैं, उसका आपके लिए तीसरा वीडियो है। इससे पहले दो और वीडियो आया था, उस वीडियो में आप लोगों का मैंने प्रतिक्रिया देखा, वो बहुत अच्छा लग रहा था। अब मैं चाहता हूं कि जैसे उन वीडियो को आपका स्नेह, आपका माया, आपका दुलार मिला, उसी प्रकार इस वीडियो को भी आप ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और कमेंट करें। देखिए आज अब बात कर लेते हैं कि इस वीडियो की खास बात क्या है। इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और आपके लिए पंद्रह नंबर के आपके लिए सवाल कि किस प्रकार से वो सवाल आते हैं और किस प्रकार से हमको डील करना है। जैसे आज का ये वीडियो भी पहले दो वीडियो की तरह रहेगा। पहले मैं आपको एक फ्लो डायग्राम के माध्यम से चीजों को बताने की कोशिश करूंगा, उसके बाद हम देखेंगे कि उसको एकदम सिस्टमेटिक जैसे अगर अपन उसको लिखते हैं तो किस प्रकार वो आंसर लिखा रहेगा। हम देखेंगे कि कहाँ कॉमा लगाना है, कहाँ इन्वर्टेड कॉमा लगाना है, कौन कौन से लाइन को अंडरलाइन करना है, जिससे हमारा जो नंबर है वो जो आपके लिए मार्क्स है, जो आपके लिए अंक है, वो ज्यादा से ज्यादा हमको मिल सके करके। तो चलिए भाई, बिना किसी देर के, बिना किसी विलंब के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज के इस वीडियो का, जिसे हम बोल रहे हैं छत्तीसगढ़ में संग्राम सीरीज। देखिए संग्राम, संग्राम सीरीज के तीसरे वीडियो का पहला क्वेश्चन अपन लेते हैं। पहला प्रश्न ये लिखे, ब्रिटिश नियंत्रण काल में छत्तीसगढ़ में महारसिया मामला क्या था? ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपके लिए बार-बार रिपीट होते हैं, इसलिए मैंने ऐसे प्रश्न भी लिए हैं। आप देखोगे दो तीन चार पांच ऐसे प्रश्न हैं हमारे पास जो हम प्रीलिम्स में कभी नहीं पढ़ते, ना कहीं किसी किताब में लिखा रहता है, लेकिन ऐसे भी प्रश्न आते हैं। तो उन सभी प्रश्नों को आज के इस वीडियो में अपन डील करते करते चलेंगे और जितने क्वेश्चन आज के वीडियो में बचेंगे उसको जो नेक्स्ट मेरा चौथा वीडियो आएगा उस वीडियो में अपन कवर करने की कोशिश करेंगे। ठीक है जी, तो चलिए प्रारंभ करें। अब अपन बात करते हैं इसके ऊपर। <coughs> देखिए सबसे पहले अपन देखते हैं छत्तीसगढ़ नियंत्रण में महारासिया मामला कौन है। तो सबसे पहले तो याद रखना है कि महारासिया कौन था, ये आपके लिए नवागढ़, नवागढ़ जमींदार परिवार का एक क्या था, व्यक्ति था। ये एक व्यक्ति था। इसे क्या है आपके लिए मराठाओं द्वारा, इन्हें मराठाओं द्वारा जो आपके लिए पेंशन बोल सकते हैं या उसका मंथली अलाउंस बोल सकते हैं, उनको क्या होता था, तीन सौ रुपया प्रति माह आपके लिए क्या किया जाता था, दिया जाता था। लेकिन ये जो महारसिया नामक व्यक्ति था, ये थोड़ा सा ताबड़तोड़ आदमी था, थोड़ा बेकार टाइप का आदमी था। ये क्या किया, मराठाओं के खिलाफ, मराठाओं के खिलाफ क्या कर दिया, अपना मोर्चा खोल दिया। और ये जब मराठाओं के खिलाफ क्या किया, अपना मोर्चा खोला, तो मराठा इसका क्या कर दिए, जो इसका मासिक मासिक आपके लिए क्या देते थे, पेंशन देते थे, या इनको मासिक जो आपके लिए मंथली अलाउंस देते थे उसको क्या कर दिए, बंद कर दिए। बाद में मराठाओं के जाने के बाद क्या यहाँ कौन आया, यहाँ पे 1818 से लेकर 1830 तक यहाँ पे आपके लिए अधीक्षक काल। ये अधीक्षक काल, ये अधीक्षक काल में क्या हुआ, हमारे पास एक आपके लिए ब्रिटिश अधीक्षक आए, नाम था उनका एगेन्यू। एगेन्यू ने देखा और ये क्या है आपके लिए, जो आपके लिए महर्षिया था ये बहुत खतरनाक था, तो इसके टाइम में इन्होंने क्या किया, महारसिया को या महर्षिया को क्या किया, सबसे पहले इसको गिरफ्तार करवाया। गिरफ्तार करवाने के बाद इसके ऊपर मुकदमा चलवाया और बोला भैया तुमको जीना खाना है कि नहीं, अगर तुम अच्छे से ईमानदारी से चीज़ों को बेहतर ढंग से करने के मन से, से आप काम कर रहे हो तो मैं तुमको क्या कर सकता हूँ, छोड़ सकता हूँ। तो इसी बीच क्या होता है, एगेन्यू और महर्षिया दोनों के बीच एक संधि होती है, एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक ट्रीटी होती है। तो ये जो संधि होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक ट्रीटी होता है, इसके अनुसार क्या किया गया, महर्षिया को छोड़ा गया, महारसिया को छोड़ा गया। लेकिन जब इसको क्या किया जाता है, रिहा किया जाता है, छोड़ा जाता है, तो उनसे एक बात बोला जाता है, अगर आप दोबारा ऐसी आए बाएं काम किए तो तुमको जीवन भर के लिए अंदर डाल दिया जाएगा। और साथ में बोला गया अगर हम आपको बाहर निकालते हैं, मराठाओं द्वारा आपको कितना दिया जा रहा था, तीन सौ रुपया प्रति माह या थ्री हंड्रेड रुपीज प्रति सॉरी पर मंथ दिया जा रहा था, तो अपन क्या करते हैं, अपन को आपको पाँच सौ रुपया देंगे पर मंथ या प्रति माह। तो इस प्रकार बाद में क्या होता है आपके लिए <coughs> एगेन्यू के द्वारा इसको गिरफ्तार करने के बाद ये मामला दोबारा नहीं आता, तो इसी मामला को बोला जाता है आपके लिए महारसिया मामला। अब देखिए अगर अपन इसको देखने की कोशिश करें तो ये हमारे लिए कैसा होगा। देखिए महर्षिया नामक व्यक्ति <coughs> नवागढ़ जमींदारी परिवार से क्या था, संबंधित व्यक्ति था। इसे मराठाओं द्वारा तीन सौ रुपये मासिक भत्ता दिया जाता था। उसके बाद परंतु यह मराठाओं का क्या करता है, विरोध करता है, जिसके कारण इसका क्या कर दिया जाता है, भत्ता रोक दिया जाता है। इसका आतंक बढ़ने लगता है कि वो चाहता है मुझे मेरा पेंशन वापस मिले, परंतु अधीक्षक काल में ब्रिटिश अधीक्षक को नाम के लिए एगेन्यू द्वारा इसको गिरफ्तार किया जाता है और एक संधि के तहत एक ट्रीटी होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसके तहत क्या करा जाता है, छोड़ा जाता है और बोला जाता है कि हम आपको पाँच सौ रुपये मासिक आपके लिए क्या देंगे, भत्ता देंगे। और उसकी वजह से क्या होता है, ये भत्ता लेता है, इसको बाहर छोड़ दिया जाता है और ये आदमी बाद में कभी भी आतंक नहीं करता है। तो ये हमारे लिए प्रश्न केवल दो नंबर में था, तो दो नंबर में इतना ही गुंजाइश है। बाकी कहानी आपको अगर चार नंबर में पूछेगा तब हमको उसको लिखना पड़ेगा। ठीक है जी, आपको चीजें समझ आई कि नहीं। और हम ऐसे लिखें, देखिए हमारे पास क्या होते हैं, जब पढ़ते हैं तो वर्ड बहुत ज्यादा होते हैं, दिक्कत ये होती है कि कौन से चीज को सर सेलेक्ट करना है, कौन से चीज को सेलेक्ट नहीं करना है। उसके बाद दिक्कत ये होती है कि अगर हम इसको लिखना चालू करें तो पहला लाइन कौन होगा, दूसरा लाइन कौन सा होगा। उसके बाद अगर पूरा आंसर लिख भी देते हैं तो कौन कौन से लाइन को अंडरलाइन करना। तो मैं जो जो लाइन को यहाँ अंडरलाइन किया हूँ, ऐसे अगर आपके पास समय रहेगा तो बिल्कुल कोशिश करिएगा कि आप उसको अंडरलाइन कर सके। ठीक है जी, आगे बढ़े कि अब अगला अगला हमको सवाल लेना है, ब्रिटिश नियंत्रण काल में सावंत भारती मामला क्या है। इस सावंत भारती क्या था को पहले समझो। इस सामंत भारती आपके लिए एक व्यक्ति है। ये व्यक्ति क्या है, <clears throat> अपनी अशांति फैलाने के लिए और अपने अराजकता, ये दोनों के लिए क्या था, बहुत फेमस था। ये भी आपके लिए कौन था, आपके लिए ब्रिटिश आपके लिए अधीक्षक थे। कौन आपके लिए, एगेन्यू, इसी के टाइम का है। एगेन्यू बोलता है कि मैं क्या कर किया था आपके लिए, उसको क्या बोलते हैं, महारशिया को तो मैं सीधा कर दिया था, ये कौन होता है मेरे से लड़ने वाला करके। इस व्यक्ति को पहले एगेन्यू के द्वारा आदेश दिया जाता है कि इस व्यक्ति को क्या किया जाए, गिरफ्तार किया जाए। इसको गिरफ्तार किया जाता है। गिरफ्तार करने के बाद इसके ऊपर मुकदमा चलाते हैं और मुकदमा चलाने <coughs> के बाद ये मुकदमे में फैसला ये आता है, निर्णय ये आता है, डिसीजन ये आता है कि इसको क्या दिया, मृत्युदंड की सजा दिया जाए। मृत्युदंड की सजा। जब ये मृत्युदंड की सजा होती है तो ये आदमी के पेट में बहुत दर्द होता है, बोलता है सर मैं तो इतना आतंक नहीं मचा रहा था कि एक छोटे से काम के लिए मुझे क्या दिया जाए, मृत्युदंड दिया जाए। तो मैं चाहता हूँ कि बार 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 रिक्वेस्ट करता है कि मैं चाहता हूँ मुझे छोड़ दिया जाए। छोड़ते तो नहीं है, लेकिन इसका जो मृत्युदंड होता है, डेथ पनिशमेंट होता है, उसको क्या कर देते हैं, आजीवन कारावास, आजीवन कारावास में क्या कर देते हैं, उसको कन्वर्ट कर देते हैं। ये आदमी को आजीवन कारावास की सजा होती है। इसी को बोला जाता है छत्तीसगढ़ में क्या आपके लिए सामंत भारती मामला। इसकी गिरफ्तारी का आपके लिए जो बेस है, जो आधार है, वो है आपके लिए अशांति फैलाना, अराजकता फैलाना। अब देखिए हम क्या बोले थे, सावंत भारती अपने विद्रोही प्रकृति और अराजकता फैलाने के लिए क्या था, छत्तीसगढ़ में चर्चित था। परंतु एगेन्यू द्वारा उसे शांति एवं व्यवस्था के लिए खतरा माना गया, जिसकी वजह से उसको गिरफ्तार किया गया और उसके ऊपर मुकदमा चलाया गया। बाद में उसको क्या दिया गया आपके लिए, मृत्युदंड की सजा सुनाई गई। परंतु यह आदमी बार बार रिक्वेस्ट करता है, सविनय अविनय करता है, इसके वजह से इसका मृत्युदंड किसमें कन्वर्ट हो जाता है, आजीवन कारावास में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये हमको याद रखना है कि ये आदमी का क्या करता है <clears throat> ये, ठीक है जी, आगे बढ़े क्या। अब देखिए अगला अगला हमको सवाल लेके चलना है, कोटपाड़ की संधि के बारे में क्या जानते हैं। देखिए ये यहाँ से आपको एक प्रश्न आना तय होता है। अगर आप देखोगे किसको, जनजाति विद्रोह। जनजाति विद्रोह से आप देखोगे हर साल आपको कहीं ना कहीं से प्रश्न आता है और ये जनजाति विद्रोह से आपको दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और पंद्रह नंबर सभी प्रकार के प्रश्न बनते हैं। मैं यहाँ कोटपाड़ की संधि इसलिए लिया हूँ क्योंकि ये आपको दो नंबर में और चार नंबर दोनों में पूछा जा सकता है, आपके लिए बहुत बहुत और बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर बात की जाए कोटपाड़ की संधि का, तो कोटपाड़ की संधि होता कैसे, तो सबसे पहले हमको याद रखना पड़ेगा यहाँ से हलबा विद्रोह। ये हलबा विद्रोह जो आपके लिए सत्रह सौ चौहत्तर से लेकर 1774 से 1777 तक होता है। <clears throat> अब ये किस लिए होता है, इसका कारण क्या होता है, इसका रीजन क्या होता है। इसमें हमारे पास दो राजा है। पहले राजा कौन है आपके लिए, अजमेर सिंह। अजमेर सिंह एक किंग है, यहाँ का रूलर है, और इसका जो आपके लिए वो होता है युद्ध होता है, इसका जो भाई रहता है, भाई का नाम है दरियादेव। दरियादेव को क्या चाहिए, सत्ता चाहिए, और अजमेर सिंह सत्ता छोड़ने को क्या है, तैयार नहीं है। यहाँ पे फिर क्या होता है, अजमेर सिंह और दरियादेव दोनों के दोनों के बीच क्या होता है, झगड़ा होता है। लेकिन अजमेर सिंह को क्या है आपके लिए, हलबा जनजाति के लोगों का सपोर्ट था, इनको जन समर्थन था, इनको पीपल सपोर्ट था। अब ये दरियादेव क्या बोलता है, भाई मैं तो अकेला हो गया हूँ, मैं कैसे करूं कैसे करूं कैसे करूं। ये देख लेता है कि मेरे पास तो अभी कौन है, बिंबाजी भोसले। तो ये मराठा शासक को देखता है, मराठा शासक कौन है मेरे पास, बिंबाजी भोसले करके। तो ये मराठा शासक बिंबाजी भोसले को देखता है अब बोलता है, जाके उसका पैर पकड़ लेता है कि सर कुछ भी करो, मेरे को मेरे बड़े भाई को निपटाना है और मेरे को क्या चाहिए आपसे, आपसे सहायता चाहिए, आपको जो मांगना है आप बोल लेना। बिंबाजी भोसला बोलता है कि सोच समझ के बोल, जो मांगूंगा वो देगा। वो बोलता है सर मेरे राजगद्दी में बैठना, उसके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ करके। इधर से बिंबाजी भोसला बोल देता है डन, बाकी मैं देख लूंगा, तू अपना काम कर ले, मैं तेरे को जितवा के छोड़ूंगा। दूसरा यहाँ पे क्या करता है, जयपुर का शासक, जयपुर जो आपके लिए <clears throat> उड़ीसा है, यहाँ का एक शासक आता है, उसका नाम रहता है विक्रमदेव। विक्रमदेव से भी बोलता है, विक्रमदेव मेरे को तेरा भी क्या चाहिए, सहायता चाहिए, इसको सहायता देता है। साथ में क्या करता है, अंग्रेजों का भी सहायता लेता है। अब ये आदमी के पास केवल गोलीबारी है, इसके पास सब चीज तो है नहीं। अब ये तीनों का क्या करता है, हेल्प लेता है, और तीनों का हेल्प लेके आके किसको मार देता है आपके लिए, अजमेर सिंह। ये अजमेर सिंह, ये आपके लिए दोनों चीज हो रहा है, किस लिए हो रहा है, सत्ता संघर्ष के लिए, पावर चाहिए दोनों को कि मुझे इस गद्दी में बैठना है, ये पावर के लिए पूरी लड़ाई चल रही है, सत्ता संघर्ष चल रहा है। बाद में क्या होता है, इस व्यक्ति को बोलते हैं क्रांति के मसीहा। ये जो क्रांति के मसीहा है, इनकी मृत्यु हो जाती है सत्रह सौ सत्तर में, और जैसी इनकी क्या होती है, मृत्यु होती है, तो इनके मृत्यु होने के वजह से क्या होता है, ये जो आपके लिए युद्ध चलते रहता है, युद्ध आपके लिए 1777 में क्या होता है, जाके खत्म हो जाता है। और ये जो क्रांति के मसीहा अजमेर सिंह की मृत्यु होती है, उसके बाद अब ये सब कोई कहाँ बस्तर में बैठे हैं, बोले भैया कि आप तो हमको क्या किए थे, वादे किए थे, हमको कुछ दो। ये यहाँ से बिंबाजी भोसले क्या करते हैं, अपने प्रतिनिधि को भेजते हैं।
प्रतिनिधि को, अपने रिप्रेजेंटेटिव को <clears throat> भेजते हैं। उनका नाम रहता है त्रयंबक अवीर राव। त्रयंबक अवीर राव, ये त्रयंबक अवीर राव रहते हैं। त्रयंबक अवीर राव देखते हैं कि यार यहाँ तो समस्या है करके, ये जाके किसको बताता है, बिंबाजी भोसला। बिंबाजी भोसला बोलते हैं मैं इसको भेज रहा हूँ, तुम इसको क्या करो, हर हर वर्ष आपके लिए कितना फिफ्टी नाइन थाउजेंड टकोली पर ईयर आप क्या करोगे, हमको प्रोवाइड करोगे करके। तो बोलता है ठीक है सर। उसके बाद ये जयपुर का शासक विक्रमदेव रहता है, ये क्या करता है, छह अप्रैल छह अप्रैल को <clears throat> सत्रह सौ अठहत्तर को क्या होता है, कोटपाड़ की संधि होती है। इस कोटपाड़ की संधि में बोलता है मेरे को कुछ नहीं चाहिए, मेरे को पैसा नहीं चाहिए, मुझे अपना राज्य विस्तार करना है, अपना जो स्टेट है उसका एक्सटेंशन करना है, मुझे कुछ एरिया चाहिए। तो ये क्या बोलता है, सबसे पहले तो मुझे दो कोटपाड़, दूसरा बोलता है मेरे को चाहिए पोड़ागढ़, उसके बाद बोलता है पोड़ागढ़, उसके बाद बोलता है मेरे को चाहिए रायगढ़ा, उसके बाद बोलता है मेरे को चाहिए क्या, चुकचूड़ा। ये मेरे को ये एरिया दी, ये एरिया लेता है और कौन भाग जाता है आपके लिए, विक्रमदेव। ये अंग्रेज बोलते हैं मेरे को पैसा कौड़ी चाहिए और मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ करके। बाद में क्या होता है आपके लिए, अंतिम रूप से कौन बन जाता है, बच जाता है बिंबाजी भोसले। बिंबाजी भोसले बैठे हैं, मैं यहाँ पे आम खाने के लिए नहीं बैठा हूँ, गर्मी के दिन आ गया करके, मेरे को चाहिए क्या, मेरे को अब क्या चाहिए, बस्तर चाहिए करके। तो इसी के टाइम में 6 अप्रैल 1778 को क्या करता है, त्रयंबक अवीर साइन करवाता है किससे, इस दरियादेव से। ये दरियादेव अपने स्वार्थ के लिए, अपने स्वार्थ के लिए क्या करता है, बस्तर को बेच देता है। बस्तर को बेचा। बस्तर जो है इससे पहले मतलब 1778 से पहले बस्तर जो है छत्तीसगढ़ का हिस्सा नहीं था। छत्तीसगढ़ मतलब आपके लिए दुर्ग संभाग, रायपुर संभाग और आपके लिए बिलासपुर संभाग था, उसके साथ आपके लिए संबलपुर का जो एरिया आता था वो था। इसके कौन आपके लिए दरियादेव अपने लालच की वजह से राजा रहने के लिए क्या करता है, बस्तर को बेच देता है। और जैसे ही ये बस्तर को बेचता है तो बस्तर में यहाँ पे अब क्या होता है, दीवान पद, दीवान पद का सृजन होता है। एक नया पोस्ट आता है जिसको बोलते हैं दीवान, और दीवान के हाथों में पूरा राजस्व का जो आपके लिए आय व्यय है, जितना रेवेन्यू का कलेक्शन है, सब अब किसके हाथ में चले जाएगा आपके लिए, दीवान। मतलब दीवान जो है आपके प्रधानमंत्री के पद में चले जाएगा और जो दरिया देव है ये केवल नाम का आपके लिए राजा बन जाएगा। मतलब ये अब एक राष्ट्रपति बन गया और ये देश का क्या हो गया, प्रधानमंत्री, जैसे अभी हमारे देश की स्थिति है। अब देखिए ये हमारे <coughs> देखिए छत्तीसगढ़ में काकतीय राजवंश में प्रथम, काकतीय राजवंश में लिखा है भाई, काकतीय राजवंश में आपके लिए क्या प्रथम जनजाति विद्रोह 1777 से लेकर सत्रह सौ सत्तर के मध्य सत्ता संघर्ष के लिए हुआ। किसके किसके बीच हुआ जी? अजमेर सिंह के बीच और उसके भाई किसके? दरियादेव के बीच में होता है, जिसमें क्रांति के मसीहा अजमेर सिंह की क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। और दरियादेव इस युद्ध को जीतने के लिए जयपुर के शासक विक्रमदेव, मराठा शासक बिंबाजी भोसले और अंग्रेजों सरकार की क्या लेती है? सहायता होती। अब सत्रह सौ सतहत्तर में क्या हो गया आपके लिए? अजमेर सिंह की मृत्यु हो गई। छह अप्रैल सत्रह सौ अठहत्तर में कोटपाल की संधि होती है, जिसके अनुसार जयपुर के शासक विक्रमदेव को क्या मैं बोला था, कोटपाड़, पोड़ागढ़, चुकचूड़ा और रायगढ़ क्षेत्रों को दे दिया जाता है। जबकि मराठा शासक बिंबाजी भोसले को कितना बोला था मैं आपको, फिफ्टीन थाउजेंड, फिफ्टी नाइन थाउजेंड टकोली देने का वादा किया जाता है। एवं दरियादेव अपने लालच के कारण बस्तर को बिंबाजी भोसले को क्या कर देता है, बेच दिया जाता है। इस प्रकार पहली बार सन 1778 में बस्तर जो है छत्तीसगढ़ का क्या बनता है, पार्ट बनता है या हिस्सा बनता है। ये इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके लिए जो आपके लिए ये पूछा है ना पोड़ागढ़ कोटपाड़ की संधि, तो ये कोटपाड़ की संधि ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि पहली बार जो बस्तर है वो छत्तीसगढ़ का हिस्सा बना था। तो जो जो चीजें आपको लगता है कि सर इसको इसको मेरे को क्या कर देना चाहिए, अंडरलाइन कर देना चाहिए, आप बिल्कुल बिल्कुल आपको फ्रीडम है कि आप उसको क्या कर सकते हो, अंडरलाइन कर सकते हो। आगे बढ़े क्या? <coughs> अब देखिए अगला सवाल, अगला सवाल हमारे लिए ये है कि मिस्टर एगेन्यू ने राजधानी परिवर्तन के बाद छत्तीसगढ़ में प्रशासनिक पुनर्गठन किस प्रकार किया। अब देखिए इनका अगर कंट्रीब्यूशन, इनका अगर योगदान देखा जाए तो छोटा मोटा नहीं, बहुत बड़ा योगदान है। और ये आपको प्रश्न पूछा है आपके लिए आठ नंबर में, तो इसको कैसे डील करेंगे। अब देखिए इनका अगर कंट्रीब्यूशन देखा जाए तो सबसे पहले तो मिस्टर एगेन्यू, ये जो मिस्टर एगेन्यू हमारे यहाँ अधीक्षक काल या सुपरिटेंडेंट ईरा जो है 1830 से लेकर एटीन सॉरी 1880 से लेकर आपके लिए 1818 से लेकर 1830 तक था, 1818 से 1830। इसमें आपके लिए क्या होते हैं, दूसरे अधीक्षक के रूप में आते हैं, दूसरे अधीक्षक के रूप में। सेकंड आपके लिए क्या था, सुपरिटेंडेंट के रूप में आते हैं, कौन आपके लिए, मिस्टर एगेन्यू। अब देखिए ध्यान से, इसी में क्या होता है, सबसे पहले ये देखते हैं कि 1818 में, इससे पहले सूबा शासन क्या होता है, खत्म होता है। और सूबा शासन जो है छत्तीसगढ़ का अति गंदा स्थिति कर दिया रहता है। और इसको हम लोग सेकंड वीडियो में देख चुके थे कि रतनपुर में 1818 की स्थिति में केवल एक मकान था, वो भी मकान किसका हुआ करता था, सूबेदार का हुआ करता था। जबकि आपके लिए रायपुर में देखे थे तो वहां 3000 मकान थे। मतलब आपके लिए बिजनेस के लिए, व्यवसाय के लिए, व्यापार के लिए अगर कोई जगह था तो पहले से डेवलप जगह कौन सा था आपके लिए, रायपुर। तो ये क्या करता है, सबसे पहले 1818 में आपके लिए क्या करवा देता है, राजधानी परिवर्तन। राजधानी परिवर्तन इसलिए करता है क्योंकि यहाँ का जो सुविधा है, यहाँ का जो आपके लिए सेवाएं हैं, यहाँ की जो फैसिलिटीज है वो ज्यादा थी आपके लिए, तो यहाँ बेटर सर्विस था, इसलिए 1818 में क्या करता है, ये राजधानी को परिवर्तन करा देता है। ठीक है जी, आगे बढ़े क्या, अब देखिए।
दूसरा जो ये सुधार करते हैं, तो पहला हमारे पास सुधार हो गया आपके लिए क्या, राजधानी परिवर्तन। दूसरा ये क्या करते हैं, प्रशासनिक प्रशासनिक ढांचे में, प्रशासनिक ढांचे में क्या करते हैं, सुधार करते हैं। हमारे पास हम लोग जब पढ़ते हैं कि आपके लिए सूबेदारी व्यवस्था, उसमें दू, दूसरे नंबर के हमारे पास सूबेदार आता है, उनका नाम है आपके लिए क्या, विट्ठल राव दिनकर। ये विट्ठल राव जो दिनकर हैं, विट्ठल राव दिनकर, इन्होंने क्या किया था, छत्तीसगढ़ को 28 परगनों में विभाजित किया था। 28 परगनों में क्या किया था, विभाजित। अभी 28 परगनों से क्या करते हैं, ये आते हैं आपके लिए कौन, एगेन्यू, एगेन्यू 28 से क्या कर देते हैं इसको, सॉरी 27 परगनों में क्या करते हैं इसको, इसको सीमित कर देते हैं। ये आदमी इसको पहले 8 परगना में क्या करता है, कन्वर्ट करता है, बाद में बोलता है कि नहीं मैं एक नया परगना बनाता हूं, तो टोटल कितना, 9 परगना बना देता है। मतलब ये रिफॉर्म करता है किसमें आपके लिए, जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर होता है उसमें रिफॉर्म करता है। अब देखिए हम बोल रहे हैं सर कि 9 है, तो पहले तो हमको जानना पड़ेगा कि ये परगना क्या है। ये परगना, ये जो हमारे पास राज्य है, ये राज्य उस टाइम में किस में टूटता था, परगना में, और परगना जो है आपके लिए किस में टूटता था, ग्रामों में। ये परगना का जो प्रमुख होता था वो कहलाता था आपके लिए कमाविजदार। कमाविजदार, एक कमाविजदार, ये कमाविजदार केवल एक आदमी के लिए क्या होता था आपके लिए, <clears throat> रिस्पॉन्सिबल होता था। और ये कौन लोग लाए थे, सूबा। तो सूबा के टाइम में जब लाए थे, राज्य छत्तीसगढ़ को सूबा कहा जाता था, और इस टाइम में यहाँ का व्यक्ति क्या कहलाता था, सूबेदार। तो ये हमारे पास क्या होता था, कमाविजदार होता था, जो जब सूबा शासन चल रहा था तो सूबेदारों को रिपोर्ट करता था। जब अंग्रेजी लोग का शासन आया कब आपके लिए, 1818 से 1830, तो इस टाइम में किसको, अंग्रेजों को रिपोर्ट करते थे, जिसको अपन बोलते हैं ब्रिटिश अधीक्षक या आपके लिए ब्रिटिश सुपरिटेंडेंट। क्लियर। अब आगे देखें, ये आपके पास <coughs> टोटल 8 आता है, तो सबसे पहला जगह कौन सा है हमारे लिए, रतनपुर। तो पहला जगह रतनपुर, ये आपके लिए बिलासपुर। बिलासपुर के बाजू वाला जिला का नाम है जांजगीर चांपा। जांजगीर चांपा में आपको जगह पड़ेगा नवागढ़, और नवागढ़ के साथ याद रखना अपन को खरौद। उसके बाद अपन राजधानी परिवर्तन रतनपुर से कहाँ किए हैं, रायपुर। रायपुर के बाजू वाले जिला का क्या नाम है हमारे लिए, धमतरी। अगर धमतरी के बाद देखा जाए तो रा, रा, देखो पहले रायपुर, रायपुर के बाद धमतरी, धमतरी के रायपुर के जस्ट बाजू में क्या पड़ता है, दुर्ग। दुर्ग जिले में ही आता है आपके लिए धमधा, और धमधा के बाद याद रखना दुर्ग, दुर्ग के बाद हमको याद रखना है यहाँ पे एक जगह कौन सा आपके लिए, बालोद। ये टोटल तो शुरू के 8 तो ये रहते हैं, उसके बाद हमारे लिए एक और आ जाता है कौन आपके लिए, बालोद। अब देखिए इसमें अगर पूछा जाए तो रायपुर आपके लिए सबसे बड़ा रहता है और सबसे पुराना रहता है। हमारे पास एक और जगह आता है आपके लिए यहीं पे बालोद में, और जगह का नाम है राजरो। राजरो जो है आपके लिए 8वें नंबर में बनता है, और ये बालोद जो है आपके लिए 9वें नंबर में बनता है। तो ये आपको दो चीजों को अलग से और मेंशन कर सकते हो कि राजरो हमारे लिए सबसे नवीनतम था या लेटेस्ट परगना था, और सबसे लास्ट में देखा जाए 8 के बाद जो नौवां हुआ था, नौवां कौन सा हुआ था आपके लिए, बालोद। ठीक है जी। तो ये इसको क्या बोल सकते हैं, सबसे बड़ा परगना था, और सबसे बड़ा के बाद सबसे प्राचीनतम, तो प्राचीनतम या ओल्डेस्ट बोल सकते हैं। उसके बाद ये हमारे लिए नवीनतम था और सबसे छोटा था, ये सबसे छोटा। बाद में अगर हमको कितना बोले नौ अगर हम बताए हैं तो नौ के हिसाब से ये नवीनतम था, बालोद आपके लिए नवीनतम या लेटेस्ट। तो ये हमको थोड़ा सा देखते देखते चलना है। अब देखिए अगला, उसके बाद ये क्या करते हैं, व्यापार में सुधार करते हैं। तीसरा तीसरा मामला बनता है इनका क्या आपके लिए, व्यापार में सुधार। व्यापार में सुधार, व्यापार में सुधार मतलब क्या है, हमारे पास अनवांटेड, अवांछनीय, अवांछनीय हमारे पास क्या था, कर लगाया जाता था, टैक्स, अनवांटेड टैक्स लगाते थे, तो ये क्या किए, इसको समाप्त कर दिए। और इसका समाप्त करने के दो हमारे पास कारण थे। पहले कारण क्या था आपके लिए, व्यापार को बढ़ावा, व्यापार को बढ़ावा, और दूसरा क्या है, उससे हमारे लिए क्या होगा, वस्तुओं का विनिमय, वस्तुओं का विनिमय, विनिमय मतलब एक्सचेंज। तो हमारे पास जो गुड्स का एक्सचेंज है वो ज्यादा बढ़ेगा, दूसरा हमारा व्यापार बढ़ेगा, और व्यापार बढ़ेगा तो हमारे पास क्या होगा, उत्पादन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा। इसलिए तो उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए और वस्तु विनिमय को बढ़ावा देने के लिए। चौथा, अगर हम लोग चौथे की बात किया जाए तो चौथा हमारे लिए क्या चीज है जी, चौथा आपके लिए भूमि संबंधी, भूमि संबंधी सुधार। ये जब आए तो क्या हुआ था, अंग्रेजों के द्वारा सोना खान के, सोना खान के <clears throat> कुछ जमींदारियों को, जमींदारियों को क्या कर लिया गया था, हड़प लिया गया था। तो बोले भैया कि हमको अच्छा से लोगों के साथ क्या करना है, पब्लिक रिलेशन बना के रखना है, तो हम दूसरे के जमीन को हड़प नहीं सकते, तो इस चीज को आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा करके। और एगेनो द्वारा बार बार बोलने पर अंग्रेजों के द्वारा जो हड़पा गया सोना खान का जमीन था, उस जमीन को क्या किया गया, इसको हटा दिया गया करके, ठीक है जी। अब अगला, अगला हम पॉइंट देते हैं तो पांचवा, पांचवा पॉइंट हमारे लिए हो जाएगा क्या, सैन्य सुधार। ये बोले कि हमको मिलिट्री में भी रिफॉर्म करना पड़ेगा। ये तो सबसे पहले क्या बोलते हैं, नियमित रेगुलर आपके लिए न्याय, आपके लिए नियमित सैन्य व्यवस्था, ये आपके लिए रेगुलर, आपके लिए मिलिट्री, आपके लिए आर्मी का क्या किए, मांग किए। तो बोले भैया रेगुलर तो हम नहीं कर सकते, तो बोले रेगुलर नहीं तो इररेगुलर करो, अनियमित करो। लेकिन इस अनियमित जो सैन्य व्यवस्था है, मिलिट्री व्यवस्था है, इसमें मेरे को कम से कम तीन हजार घुड़सवार चाहिए, घोड़े चाहिए मेरे को, घुड़सवार। ये तीन हजार घोड़ों की मांग की। और बाद में फिर बोले कि अगर आपको और अच्छा करना है तो आपके लिए दो चीज, पहला तो जो सैनिक मामले हैं और दूसरा हमारे पास असैनिक मामले हैं। तो सैनिक और असैनिक मामले दोनों का जो आपके लिए पावर है या दोनों का जो संग वो आपके लिए सत्ता है, एक व्यक्ति के ऊपर निर्भर करो, तो ये इनके द्वारा क्या किया जाता है, दोनों की मांग एक व्यक्ति को एक व्यक्ति को कमान देने की बात की जाती है, जिसको अंग्रेजी सरकार के द्वारा मान लिया जाता है। तो ये हमको याद रखना है किसके, आपको <clears throat> इनके द्वारा किया गया। अब देखिए अगर ऐसे आपको बड़े प्रश्न आ रहे हैं तो एक काम हम और बता सकते हैं कि एगेन्यू का क्या क्या योगदान रहा। तो एगेन्यू ने सबसे पहले क्या किया, सिस्टम के या जितने व्यवस्था थे हमारे पास, इस व्यवस्था के दोषों को दूर किया, दोषों को दूर किया। दूसरा क्या किया, कुछ नवाचारी कार्य किए, यहाँ के जो तंत्र है उसको विकासशील बनाए, उसको डेवलपिंग बनाए, और कुछ वैज्ञानिक रूप से मतलब कई जो तार्किक चीजें हैं उन तार्किक चीजों को लेके आए, तो ये इनका योगदान था आपके लिए एगेन्यू का। अब देखिए अगर इसको अपन थोड़ा सा पढ़ने का कोशिश करें तो ये हमारे लिए कैसा है। सबसे पहले क्या करते हैं, राजधानी परिवर्तन करवाते हैं, आपके लिए कैपिटल को क्या करते हैं <clears throat> चेंज कराते हैं। <laughs> देखिए तो किस लिए मैं बोला था, प्रशासनिक सुविधा के दृष्टि से रतनपुर से क्या किया, रायपुर को स्थानांतरित कराया, क्योंकि ये हमारे लिए क्या था, रायपुर एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र बन चुका था, जैसे मैंने आपको बताया था। दूसरा प्रशासनिक ढांचे का पुनर्गठन, तो इन्होंने क्या किया आपके लिए सत्ताईस परगनों से क्या कर दिया, पहले आठ और आठ के बाद कितना बोला, नौ, नौ परगनों में क्या कर दिया, इसको सीमित कर दिया। परगना का प्रमुख क्या कहलाता था हमारे लिए, कमाविंदार, तो कमाविंदारों की नियुक्ति की गई। अब देखिए रायपुर हम टोटल लिखे थे तो रायपुर को मैं क्या बोला था, सबसे बड़ा और सबसे पुराना। उसके बाद बोला था राजरो, राजरो क्या था, सबसे छोटा परगना था और सबसे नवीनतम। बाद में बोला गया था कि बाद में एक और नया परगना बनाया गया जो हमारे लिए क्या था, बालोद। तो देखो दो पॉइंट तो ये हो गया। अब आठ नंबर के लिए हमारे पास उसके लायक कंटेंट हो। देखिए उसके बाद अगर देखा जाए <coughs> तो मैं बोला था व्यापार क्षेत्र में वृद्धि, तो मैं बोला था अवांछनीय अनवांटेड जो आपके लिए टैक्सेस होता है उनको क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया गया, ताकि वस्तु का उत्पादन और वस्तु का विनय में क्या हो, वृद्धि हो, जिससे कृषकों की आर्थिक स्थिति में क्या सुधार। उसके बाद बोला था भूमि संबंधी आपको सुधार, तो इसके हिसाब से सोना खान के जमीन द्वारा हड़पी गई खालसा भूमि को क्या किया गया, वापस करने के लिए बाध्य किया गया। साथ में हम देखे थे सैन्य व्यवस्था में सुधार, तो मैं बोला था आपको अनियमित सेना का गठन किया गया, जिसमें छत्तीसगढ़ के लिए 300 घुड़सवारों को क्या किया गया, अपॉइंट किया गया। अब देखिए साथ में मैं बोला था सैनिक और असैनिक आपके लिए अधिकार एक व्यक्ति पर एक व्यक्ति पर केंद्रित करने की मांग की गई, जिसे ब्रिटिश सरकार के द्वारा क्या किया गया, मान लिया गया। अब देखिए ये आठ नंबर का सवाल था, आठ नंबर का प्रश्न था। ऐसे में हमको लास्ट में क्या करना पड़ेगा, एक विशेष बताना पड़ेगा कि विशेष क्या था। तो ये छत्तीसगढ़ में शासन में विद्यमान दोषों को दूर किए, उसको व्यवस्थित किए वैज्ञानिक तरीके से और विकासशील <coughs> प्रगतिशील क्या किया, सिस्टम को बनाया। तो ये था, हमको इस प्रकार इसका जवाब देना था। ठीक, अब एक प्रश्न लेते हैं हम, कितने नंबर का, पंद्रह। आप ईमानदारी से बताइए, ये वीडियो अभी देख रहे हैं चाहे बाद में देख रहे हैं, मुझे बस आपसे एक उम्मीद है कि अगर आप कभी भी इस वीडियो को देखोगे और इस वीडियो के देने के देखने के बाद अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें कि वीडियो आपके लिए कैसे रहा। इसका कारण ये है ताकि हम और जब आपके लिए कंटेंट लेके आए तो हमको समझ आए कि हम आपके लिए बेहतर कर पा रहे हैं और आप चीज़ों को जब देख रहे हैं, सीख रहे हैं तो आपको चीज़ें अच्छी लग रही हैं करके। इसके लिए आप हमको क्या कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा मन है तो आप क्या करें, कमेंट करें और बताएं कि सर ये आपका वीडियो ये लगा, ये सेक्शन मुझे अच्छा लगा, इससे पहले मैं इसको आंसर को इस प्रकार से लिखता था, अब मैं आंसर को इस प्रकार सोच सोच रहा हूँ करके। तो आप जब ऐसे बताएंगे तब हमको चीज़ें अच्छी लगेगी। ठीक है जी। अब अगला अगला सवाल देखते हैं। <coughs> अगला सवाल है आपके लिए पंद्रह नंबर का, टोटल पंद्रह। अब देखिए पंद्रह नंबर में देख रहे हैं छत्तीसगढ़ में छिंदक नागवंश के ऊपर क्या लिखी है, निबंध लिखी। जब भी कभी आपको कोई पंद्रह नंबर का सवाल आता है तो पहले हमको हमारा एक नैतिक दायित्व है कि हम उसको क्या करें, एक छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड कर ले। तो हमारे पास क्या है, देखो एक तो वंशावली बनेगा टोटल, इसमें अपन जितने आपके लिए राजाओं को, जितने रूलर्स को जानते हैं उनके बारे में हमको लिखना पड़ेगा। अब देखिए तो सबसे पहले तो हमको ये पता रहे कि हमारे पास जानकारी का स्रोत क्या है। पहले अपन पॉइंट बना ले, जानकारी का स्रोत। दूसरा हम इसी में डिसाइड करें कि इस राजवंश का के बारे में हम क्या जानते हैं, राजवंश से रिलेटेड, इस डायनेस्टी से रिलेटेड हम चीजों को क्या क्या जानते हैं। देखिए अगर हमको कोई भी राजवंश के बारे में पूछता है तो जानकारी के स्रोत में देखिए, जानकारी के स्रोत क्या होते हैं हमारे पास, साहित्य होते हैं, लिटरेचर फॉर्म होता है हमारे पास, लिटरेरी फॉर्म। दूसरा दूसरा हमारे पास पुरातात्विक होते हैं। पुरातात्विक में अगर आप देखोगे तो हमारे पास क्या आती है, मंदिर आता है, हमारे पास मूर्तियां आती हैं, या इसी को बोल सकते हैं प्रतिमाएं, या फिर बोल सकते हैं अपन स्टेचूज। उसके बाद हमको क्या मिलता है, इसमें अभिलेख मिलता है, इंस्क्रिप्शन मिलता है। हमको इसी में क्या मिलता है, ताम्रपत्र मिलता है, कॉपर प्लेट मिलता है, हमको कई ठो शिलालेख मिलता है, रॉक इंस्क्रिप्शन मिलता है। तो कोई भी राजवंश जब बड़े रूप में पूछे तो हमको बताना है, लेकिन इसमें टास्क ये है कि हमको ये भी बताना पड़ता है कि कौन राजा का ताम्रपत्र है, कौन से राजा का इंस्क्रिप्शन मिला है, कौन से राजा का रॉक इंस्क्रिप्शन मिला है। <coughs> तो हमको थोड़ा सा चीजें याद हो कि हम कौन से चीजों को क्या लिख रहे हैं। अब देखिए, अब राजवंश के बारे में <coughs> तो ये जो राजवंश है ये उपाधि धारण करता था, इसी उपाधि को अपन क्या बोलते थे आपके लिए, भोगवती पुरेश्वर, भोगवती पुरेश्वर, या इसी को ये खुद को क्या बोलते थे, राजभूषण। अब देखिए इनकी आप मुद्राओं में देखोगे मुद्राओं में, मुद्राओं में आपके लिए बाघ का और दूसरा बाघ के बच्चे सावग का क्या मिलता है, अंकन मिलता है। इनका अगर आप ध्वजा देखो, ध्वजा मतलब अगर इनके फ्लैग को देखा जाए तो उसमें सर्प बने हुए, सांप बने हुए, स्नेक बने हुए। ये हमको बताना है किसके इस राजवंश के बारे में। अब देखो अगर आप देखते हो नागवंश को तो छिंदक नागवंश को इनके ही समय काल को ही बोला जाता है क्या, बस्तर के इतिहास का, बस्तर के इतिहास का स्वर्ण युग। तो ये हमको याद रखना है कि हमको क्या क्या चीजें बतानी है करके, क्लियर। तो देखिए अब ये हो गया हमारे पास बेसिक स्ट्रक्चर। अब हमको तीसरे में बताना पड़ेगा कि हमारे पास कौन कौन से हमारे पास शासक है। अब देखिए ये हम बोले थे कि ये ये जानकारी मिली है। तीसरा में हम क्या करेंगे, डायरेक्ट रूलर्स का नाम लिख देंगे और इनका कौन कौन से इंस्क्रिप्शन से जानकारी मिला है वो चीज को लिख देंगे। देखिए लेकिन उससे पहले हमको ये सीक्वेंस जानना पड़ेगा। तो देखिए सीक्वेंस इसको याद करने में दिक्कत होता है क्योंकि इसको अपन कम पढ़ते हैं, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कम आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो डायनेस्टी है या ये राजवंश है बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए सबसे पहले अपन को क्या याद रखना है, नृपति, नृपति करके याद रखना है। उसके बाद याद रखना है अपन को क्या, अपन को क्या बनना है, डीएम सर। तो अपन को याद रखना है क्या, नृपति डीएम सर पहले हमको, ठीक, एक दो तीन चार। उसके बाद याद रखना है अपन को क्या, कन्हर देव, एक कन्हर देव फर्स्ट को याद रखना है। हम क्या बोले, देखिए टोटल हमारे पास एक दो तीन चार <coughs> और ये पांच, ठीक है जी। देखिए अब पांच के बाद हमको याद रखना क्या, उसके बाद अपन पढ़ेंगे जसन, ज स न, जसन। तो हमारे पास पांच छः सात आठ और इसके बाद नौवा, नौवा हमको याद रखना हमारे पास कन्हर देव द्वितीय, कन्हर देव सेकंड, कन्हर देव सेकंड, ये कन्हर देव फर्स्ट। और दसवां एक व्यक्ति का याद नाम याद रखना है जिसे अपन बोल रहे हैं क्या, हरिश्चंद्र। <clears throat> देखिए सबसे पहले व्यक्ति हमारे पास यहाँ से कौन, नृपति भूषण, नृपति भूषण। दूसरा याद रखना अपन को क्या, जगदेव भूषण धारावर्ष। तो दूसरा याद रखना जगदेव भूषण धारावर्ष। तीसरा तीसरा व्यक्ति हमारे पास है कौन आपके लिए, मधुरांतक देव। तो याद रखना तीसरा तीसरा हमारे पास कौन है आपके लिए, मधुरांतक देव। चौथा एस से याद रखना अपन को सोमेश्वर देव फर्स्ट, सोमेश्वर देव फर्स्ट। उसके बाद है हमारे पास इसका बेटा कौन है आपके लिए, कन्हर देव। उसके बाद हमको जानकारी मिलती है किसके बारे में, जैसी, जय सिंह के बारे में। उसके बाद एस, एस सोमेश्वर देव फर्स्ट है, ये सोमेश्वर देव सेकंड है, सोमेश्वर देव सेकंड। उसके बाद आपको याद रखना नरसिंह देव, नरसिंह देव, उसके बाद कन्हर देव द्वितीय, <coughs> उसके बाद याद रखना अपन को हरिचंद। अब देखिए इसके बारे में क्या क्या जानकारियां मिलती है, इसको हम कैसे लिखे। देखिए सबसे पहले पढ़े थे अपन क्या, नृपति भूषण। देखिए नृपति भूषण, ये नृपति भूषण, इसका हमको क्या मिला है, एर्राकोटा या एर्राकोट बोलते हैं, एर्राकोटा तेलुगु अभिलेख मिला है। इस अभिलेख से ये जानकारी मिलती है कि ये जो व्यक्ति है अपने राजवंश का क्या था, आदि पुरुष था, इनिशिएटर था। और दूसरा ये जानकारी मिलती है कि ये छत्तीसगढ़ में इस राजवंश का क्या था, संस्थापक। अगर ये राजवंश क्या हुआ, स्थापित हुआ, तो ये स्थापित कहाँ पे हुआ अगर ये देखा जाए तो ये जानकारी के स्रोत में जब अपन इंट्रोडक्शन लिखते रहेंगे तो हम बोलेंगे इंद्रावती नदी के आसपास, इंद्रावती नदी के आसपास ये ठीक। अब देखिए मैं आपको पूरा फ्रेम करके दिखा रहा हूं, आपको टेंशन नहीं लेना है। दूसरा दूसरा याद रखना अपन को क्या, जगदेव भूषण धारावर्ष, जगदेव भूषण धारावर्ष। अगर ये जगदेव भूषण धारावर्ष की बात किया जाए तो इसके पुत्र की <coughs> जानकारी मिलती है कि इसके पुत्र का नाम था आपके लिए सोमेश्वर देव प्रथम, सोमेश्वर देव प्रथम। लेकिन सोमेश्वर देव प्रथम क्या है, बूढ़त काल में पैदा होता है, तो इसके एक लंबे टाइम तक इसका बच्चा नहीं होता, तो इसका जो एक संबंधी रहता है, इसका क्या रहता है, एक संबंधी रहता है, उसका नाम रहता है आपके लिए मधुरांतक देव, मधुरांतक देव, मधुरांतक देव। तो मधुरांतक देव को याद रखना, ठीक है जी। अब देखिए जगदेव भूषण धारावर्ष, तो ये क्या था, इसको बच्चा नहीं हो रहा था, तो इसका एक सेनापति था, या उसी को हम बोल सकते हैं अपन मंडलाधिपति, मंडलाधिपति। तो इसका मंडलाधिपति या सेनापति था, उसी का नाम था आपके लिए चंद्रोदित्य, चंद्रोदित्य। ये चंद्रोदित्य क्या करता है, आपके लिए एक शिव मंदिर का निर्माण करवाता है, एक शिव मंदिर। और दूसरा क्या करता है, एक ठो जलाशय या सरोवर को बनवाता है, एक पौंड बनवाता है। ये <clears throat> इसी का नाम रहता है आपके लिए क्या, चंद्रोदित्य, चंद्रोदित्य शिव मंदिर। तो ये अपन को याद रखना है, चंद्रोदित्य शिव मंदिर। साथ में अपन को याद रखना है क्या, यहाँ से जलाशय, ये जलाशय का नाम भी इसी के नाम पे होता है, तो चंद्रोदित्य या चंद्रदितेश्वर, चंद्रोदित्य आपके लिए जलाशय या सरोवर, ये अपन को याद रखना है। ये एक तालाब बनवाता है, इसी तालाब के बाजू में क्या करता है आपके लिए, ये आपके लिए <clears throat> एक शिव मंदिर का निर्माण करवाता है। देखो अब किसी भी व्यक्ति को हम बोल रहे हैं कि एक शिव मंदिर बनवाए हैं, जलाशय बनवाए हैं, मतलब ये आदमी क्या था आपके लिए, कला स्थापत्य प्रेमी था। कला स्थापत्य प्रेमी क्या था आपके लिए, शासक था, मतलब आर्किटेक्चर लवर रूलर था। तो ये अपन को इसके में अलग से जोड़ना है भाई, आपको इसको जोड़ना पड़ेगा। उसके बाद क्या होता है, सोमेश्वर देव और मधुरांतक देव दोनों के बीच में क्या होता है, सत्ता संघर्ष, इनकी मृत्यु हो जाती है। अब इनकी मृत्यु के बाद क्या होता है, सोमेश्वर देव प्रथम क्या है, छोटा रहता है। अब ये मधुरांतक देव पृथ्वी देव, सोमेश्वर देव प्रथम दोनों के बीच क्या हो रहा है, लड़ाई झगड़ा हो रहा है। इसमें कौन जीत जाता है आपके लिए, मधुरांतक देव। मधुरांतक देव, ये मधुरांतक देव की क्या होती है, विजय। अब देखिए इनके टाइम में अगर आप राजधानी की बात किया जाए तो देखो ये जगदेव भूस, ये आपके लिए जो चंद्रोदित्य शिव मंदिर या चंद्रोदित्य सरोवर बना है, ये कहाँ पे बना है आपके लिए, बारसूर। जब अपन जिला परिदर्शन पढ़ते हैं तो अपन पढ़ते हैं इसको बारसूर में इंद्रावती नदी के किनारे। अब देखिए ये बारसूर शहर में बना है तो ये, ये क्या किया था, इसकी जानकारी हमको बारसूर ताम्रपत्र से होती है, जिसके हिसाब से इसकी जो राजधानी है वो आपके लिए कहाँ पे है, बारसूर में। तो जब इसकी जानकारी मिलती है तो अपन को सीधा सीधा याद रखना इस टाइम पे इनकी जो आपके लिए राजधानी कौन सा जगह है, बारसूर। अब ये मधुरांतक देव जो जीतता है इसकी जानकारी हमको मिलता है कहाँ पे आपके लिए, राजपुर ताम्रपत्र से, राजपुर ताम्रपत्र से। अब इस राजपुर ताम्रपत्र से ये जानकारी मिलती है कि ये आदमी अपनी राजधानी, ये आदमी अपना राजधानी कहाँ बनवा लेता है, राजपुर को। और बाद में इसी राजपुर को ये क्या कर देता है, डोनेट कर देता है, दान कर देता है, किस लिए, नरबलि के लिए, नरबलि के लिए। तो ये नरबलि के लिए क्या कर देता है, इसको दान कर देता है। तो ये हमको याद रखना है यहाँ से किसको, मधुरांतक देव को। लेकिन यहाँ पे मधुरांतक देव हमारे लिए कितना तीसरा नंबर का रूलर बन जाता है। लेकिन यहाँ पे आपके लिए सोमेश्वर देव ये बढ़िया जाता है, लड़ाई झगड़ा करता है, वहां जाता है, जिम जाता है, प्रोटीन पाउडर खाता है, वापस फिर दौड़ के आता है कि मुझे अपने बाप का क्या चाहिए, सत्ता चाहिए। और ये सोमेश्वर देव प्रथम, तो ये सोमेश्वर देव प्रथम को याद रखना। सोमेश्वर देव प्रथम ये बस्तर का, बस्तर का सबसे प्रतापी शासक माना जाता है, प्रतापी <coughs> शासक। इनके ही शासन काल को बोला जाता है बस्तर का, बस्तर के इतिहास का स्वर्ण युग, the golden era of history of Bastar बोला जाता है इनके टाइम को। तो याद रखना अपन को सोमेश्वर देव प्रथम। अब इस सोमेश्वर देव प्रथम की जानकारी, इनकी जानकारी का हमारे पास दो ठो स्रोत है। इनका हमको दो, पहला आपके पास स्रोत है कौन सा, कुरुसपाल। ये कुरुसपाल अभिलेख इंपॉर्टेंट है। ये कुरुसपाल अभिलेख के अनुसार क्या होता है, ये कुरुसपाल अभिलेख सबसे पहले याद रखना तिथि विहीन है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी डेट मेंशन नहीं है। इससे ये क्या है, इसके विजय गाथाओं का, विजय गाथाओं का क्या है, विजय गाथाओं का क्या है, परिचायक है, ये सिंबल है कि ये इसका विक्ट्री कहाँ कहाँ हुआ था। अब देखिए ये आदमी क्या था, लवर था अपनी बीवी का, लवर था अपनी बीवी का। ऐसे सभी व्यक्ति को लवर अपनी बीवी को होना चाहिए, दूसरे की बीवी से लव करोगे तो बहुत गड़बड़ वाली बात है, ठीक है जी। ये हमारे संविधान में नहीं लिखा है, आपके ऊपर केस उस बैठ जाएगा। तो अपन को याद रखना पहला पहला जगह ये कौन सा जीतते हैं, लांजी। दूसरा जगह याद रखना वज्र, वज्र। उसके बाद जीतते हैं रतनपुर, रतनपुर के बाद आता है आपके लिए कौन, <clears throat> बी, बी, बी से आता है आपके लिए भद्रपत्तन। ये आपको अलग से चार नंबर में पूछ सकते हैं किसको, सोमेश्वर देव प्रथम को, कि सोमेश्वर देव प्रथम के उपलब्धियों के अचीवमेंट्स को अपन को लिखना है, और वी से याद रखना है अपन को वेंजी। तो ये अपन को याद रखना है। दूसरा, दूसरी जानकारी हम, <clears throat> हमको कहाँ से होती है, नारायण पाल अभिलेख से। नारायण पाल अभिलेख, नारायण पाल अभिलेख जो है सोमेश्वर देव के पराजय गाथा को बताता है। ये आपके लिए विक्ट्री को बताता है और ये इसके हार को बताता है, लॉस को। तो ये आपको याद रखना है, पराजय गाथा को बताता है। अब इससे हमको जानकारी मिलती है आपके लिए किसको, कलचुरी शासक, कलचुरी शासक, इनके समकालीन शासक कौन था जी आपके लिए, जाजल्य देव प्रथम। जाजल्य देव प्रथम की जानकारी मिलती है। ये जाजल्य देव प्रथम सबसे प्रतापी राजा है और अपने पिताजी का बदला लेने के लिए जाता है, और जब अपने पिताजी का बदला लेने के लिए जाता है इसके महल में घुसता है किसके आपके लिए, सोमेश्वर देव प्रथम के, और इसके जितने सैनिक रहते हैं सबको जिंदा जला देता है। उसके बाद आपके लिए जाजल्य सोमेश्वर देव प्रथम को वहां से बस्तर से क्या करता है, कैदी करता है, इसकी पत्नी को गंगा महादेवी और इसके पुत्र कन्हर देव और इसको खुद को किसको, सोमेश्वर देव। सोमेश्वर देव को पकड़ के लाता है आपके लिए कहाँ पे, रतनपुर। इतना खतरनाक आपके लिए शासक रहता है कौन आपके लिए, जाजल्य देव प्रथम। आगे बढ़े क्या, अब देखिए इसके स्थापत्य में, इसके आर्किटेक्चर में भी कुछ योगदान है। तो इसके अगर स्थापत्य में योगदान देखा जाए, आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं जी, दिखाई दे रहा है। स्थापत्य कला, अगर इनके स्थापत्य कला को देखा जाए तो हमारे पास दो जगह है। पहला जगह है आपके लिए कौन सा, बारसूर, और दूसरा जगह है हमारे लिए कौन सा आपके लिए, नारायण पाल। नारायण पाल, ये नारायण पाल अपन को कहाँ मिलता है जी, ये नारायण पाल पड़ता है अपन को बस्तर में, और ये जो बारसूर मिलता है ये अपन को कहाँ मिलता है, दंतेवाड़ा में। अपन को ये इस चीजों को देखो, अब ये बारसूर और ये अपन को <clears throat> याद रखना यहाँ से आपके लिए नारायण पाल। आगे बढ़ूं क्या, ध्यान से देखिए, आपको याद रखना बारसूर और ये आपको याद रखना है दंतेवाड़ा। देखिए ये बारसूर, ये बारसूर में अपनी पत्नी, अपनी पत्नी गंगा महादेवी के लिए, गंगा महादेवी के लिए क्या बनाता है, एक शिव मंदिर बनवाता है, शिव मंदिर। इसी शिव मंदिर का नाम है बत्तीसा मंदिर, बत्तीसा मंदिर। दूसरा याद रखना, ये अपन को याद रखना नारायण पाल मंदिर ये अपने माता जी के लिए बनाता है, अपनी माता जी के लिए। और ये अपनी माता जी के लिए बनवाता है किसके लिए, आपके लिए, गुंड महादेवी, याद रखना है अपन को क्या, बत्तीसा मंदिर, अपन को याद रखना है गुंडा महादेवी, अपन को याद रखना है इसी में क्या, ये भगवान नारायण को या विष्णु जी को समर्पित मंदिर है। ठीक, अब देखिए हमारे पास हम चार आपके लिए शासक पढ़ लिए। अब देखिए अगर थोड़ा सा अगर इनको देखा जाए तो ये कला स्थापत्य प्रेमी तो शासक है, तो इसके बारे में क्या पता चलता है, कला स्थापत्य प्रेमी शासक है। दूसरा क्या है आपके लिए, धार्मिक सहिष्णु है, आर्किटेक्चर लवर तो है, साथ में धार्मिक सहिष्णु मतलब क्या होता है आपके लिए, तो आपके लिए रिलीजियस टॉलरेंस आपके लिए एक रूलर है। अब देखिए ये आदमी इतना सारा चीज को जीता है, मतलब ये क्या है आपके लिए, विस्तारवादी, एक्सपेंशनिस्ट, विस्तारवादी भी क्या है आपके लिए शासक। तो देखिए किसी भी शासक के बारे में लिखेंगे तो पहले इंट्रोडक्शन में इन सब चीजों को अपन लिख लेंगे। अब देखिए अगला, अब अपन पढ़े थे किसको, कन्हर देव। ये हमारे पास पांचवे, पांचवे हैं हमारे लिए कन्हर देव, कन्हर देव प्रथम। इनकी जानकारी हमको तीन जगह से होती है। पहला एक राजपुर ताम्रपत्र से, दूसरा आपके लिए कुरुसपाल और नारायणपाल, नारायणपाल अभिलेखों से, इनक्रिप्शन से। तो इनसे ये जानकारी मिलती है कि सोमेश्वर देव प्रथम के, सोमेश्वर देव प्रथम के मृत्यु के पश्चात क्या हुआ था, इनका पूरा जो बस्तर का विशाल विरासत था, विशाल साम्राज्य था, जो ये किसको मिला आपके लिए उपहार के रूप में, विरासत में किसको मिला आपके लिए, कन्हर देव को, विरासत में कन्हर देव को मिला, कन्हर देव प्रथम को। ठीक है जी, ये बस इतना ही जानना है अपन को, उतना अपने पास लिखने की स्कोप नहीं है। उसके बाद अपन पढ़े थे कन्हर देव, उसके बाद पढ़े थे क्या, सबसे पहले नृपति डी एम सर, उसके बाद पढ़े थे कन्हर देव, उसके बाद पढ़े थे ज स न, ज स, उसके बाद पढ़े थे न, तो छह सात और ये हमारे पास आठ। <clears throat> देखिए हमको याद रखना है ज, ज से याद रखना अपन को जय सिंह, तो याद रखना अपन को जय हो कोमल सर, कोमल सर। <clears throat> तो <coughs> कोमल, कोमल सर क्या है आपके लिए, केसर, केसर पाल। मैं बोलो जुबान केसरी नहीं खाता भैया, तो अपन को याद रखना केसर पाल। और अगर बोलो जुबान केसरी खाओगे दांत कैसे हो जाता है, सोना टाइप रच जाता है, तो यहाँ से याद रखना है अपन को क्या, सोनार पाल। तो ये आपके लिए केसर पाल और सोनार पाल अभिलेखों से इनकी जानकारी मिलती है, ये अपन को याद रखना है। उसके बाद याद रखना ये सोमेश्वर देव द्वितीय, सोमेश्वर देव प्रथम। सोमेश्वर देव प्रथम के टाइम में अपन क्या पढ़े थे कि उन्होंने अपनी माता के लिए और अपनी पत्नी के लिए क्या किया था, मंदिर का निर्माण करवाया था। और इनके टाइम में बारसूर में अधिकतम मंदिरों का निर्माण हुआ, अधिकतम मंदिरों का निर्माण।
तो ये अपन को याद रखना है जी। उसके बाद याद रखना है हमको यहाँ से नर, नर से याद रखना है नरसिंह देव। नरसिंह देव में हम क्या पढ़े थे, नरसिंह देव नरसिंह, तो याद रखना नर, नर का क्या किया जाता है, जतन किया जाता है, तो जतन पाल। और ये बताओ नर बलि कहाँ पर प्रचलित है हमारे लिए, दंतेवाड़ा। तो ये अपन को याद रखना है, इनकी जानकारी दो जगह से, पहले आपके लिए जतन पाल अभिलेख, दूसरा आपके लिए दंतेवाड़ा अभिलेख। नौवा अपन पढ़े थे कन्हर देव द्वितीय, <clears throat> कन्हर देव द्वितीय। देखो <clears throat> कन्हर देव प्रथम उनको सब चीज फ्री में मिला था, कन्हर देव द्वितीय ये राजधानी परिवर्तन किए थे, राजधानी परिवर्तन। और ये अपनी राजधानी बनाया था कहाँ पे आपके लिए, दंतेवाड़ा। तो ये याद रखना, ये दंतेवाड़ा। और अंतिम में एक शासक आता है जिसका नाम है आपके लिए हरिश्चंद्र। ये हरिश्चंद्र जो है आपके लिए अंतिम छिंदक नागवंशी शासक है, छिंदक नागवंशी शासक। और इसी के टाइम पे क्या होता है आपके लिए, किसका आक्रमण होता है, इन्हीं के टाइम पे आपके लिए आक्रमण होता है, किसका आपके लिए, इन्हीं के टाइम में आक्रमण होता है आपके लिए अन्नम देव का। तो अन्नम देव कौन थे आपके लिए, काकतीय राजवंश के फाउंडर हैं या फिर वही आपके लिए पहले शासक है। तो वो आते हैं किसके लिए, वो चमेली बाई को पसंद करते। चमेली बाई किसकी बेटी होती है आपके लिए, हरिश्चंद्र। और चमेली बाई को प्रपोजल दे देता है किसका, शादी का, कि मुझे तुमसे शादी करना है। बाद में उसको मना कर देती है, तो मना कर देती है, बोलती है जाओ तुम मेरे पिताजी से बात करो, हरिश्चंद्र जी रहते हैं। हरिश्चंद्र बोलता है कि हम किसी से भी अपनी बेटी की शादी नहीं करेंगे। वो आदमी बढ़िया अपना तलवार वलवार धार करके आता है और किसको मार देता है आपके लिए, हरिश्चंद्र। हरिश्चंद्र इस प्रकार से निपट लेता है और यहाँ से छिंदक नागवंश क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। तो देखिए ये हमने एक प्रयास किया था कि हम चीजों को क्या करें, बेहतर ढंग से पढ़ पाए करके। देखिए ठीक है जी। अब देखिए अगर हम इसको देखें तो हम क्या बोले थे, छिंदक नागवंश की जानकारी हमको पुरातात्विक रूपों में अनेक अभिलेख, लेख, शिलालेख, ताम्रपत्र, स्थापत्य साहित्यों के से होती है। नृपति भूषण का एर्राकोटा अभिलेख इस राजवंश की जानकारी को देता है, जिसके अनुसार से मैं बोला था इंद्रावती नदी के आसपास के क्षेत्रों में इस राजवंश का क्या था, प्रचार प्रसार था। इस राजवंश में नृपति भूषण संस्थापक माने जाते हैं। ये राजवंश स्वयं को भगवती पुरेश्वर <coughs> क्या टाइटल या उपाधि धारण करते थे। इसके राज्य चिन्हों में मैं बोला था आपके लिए क्या, बाघ एवं शावक, और ध्वजा में क्या मिला था आपके लिए, सर्प का आपके लिए क्या मिलता था, अंकन स्पष्ट रूप से दिखाई देता था, जिससे हम यह कह सकते हैं कि ये राजवंश आपके लिए क्या था, आपके लिए नागवंश था। अब देखिए उसके बाद हम क्या बोले थे कि बहुत सारे आपके लिए वो हैं राजा जी इनके अलग, तो मैं बोला था नृपति भूषण की जानकारी एर्राकोटा, जगदेव भूषण धारावर्त भारसूर अभिलेख, मधुरांतक देव राजपुर ताम्रपत्र बताया था कि आपको, ये ताम्रपत्र है जी।
अभिलेख नहीं है। <clears throat> उसके बाद बोला था सोमेश्वर देव प्रथम, कुरुसपाल नारायण पाल, कन्हर देव प्रथम, नारायण पाल, कुसुल, कुरुसपाल राजपुर, जयसिंह केसरपाल सोनारपाल, सोमेश्वर देव द्वितीय बारसूर अभिलेख, नरसिंह देव दंतेवाड़ा जतनपाल अभिलेख अभी बताया था, कन्हर देव द्वितीय दंतेवाड़ा अभिलेख और आपके लिए हरिश्चंद्र सती टेमरा अभिलेख। उसके बाद जो आगे की चीजें थी, ये जो एक्सप्लेनेशन का पार्ट था मैं पहले ही कर चुका हूँ। तो ये मैंने कोशिश किया कि आपको किस प्रकार से चीजों को लिखना है करके, बस आप जब अंतिम में लिखोगे तो आप ये बोलना कि छिंदक नागवंश जो है केवल आपके लिए कब 1023 से लेकर 2324 यहाँ तक वो क्या किया है, प्रशासन किया है केवल 301 साल। लेकिन बस्तर में सर्वाधिक आपके लिए बारसूर देखोगे पूरा बस्तर संभाग में आपके लिए दंतेवाड़ा जिले में बारसूर नाम का शहर, जिसको प्राचीन आपके लिए मंदिरों की नगरी के रूप में जो आपके लिए उसको डेवलप किए थे, the, the city of old temples के रूप में इसको डेवलप किए थे। इसका पूरा श्रेय किनको जाता है, नागवंशियों को जाता है, छिंदक नागवंशियों को जाता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि इनके ही टाइम पे बस्तर में बहुत सारे स्थापत्य का क्या हुआ, निर्माण हुआ, और इनके इतने योगदान के वजह से ही इनके शासन काल को, इस राजवंश के शासन काल को कहा जाता है क्या, बस्तर के इतिहास का स्वर्ण युग। इस प्रकार से आप चीजों को क्या करोगे, लिख के खत्म कर देंगे। ठीक है जी। जब आपको प्रश्न 15 नंबर में पूछता है तो आपको 18 से 22 लाइन का आपको एक क्या मिलेगा, पेज मिलेगा, और हम उसको किस प्रकार से लिखेंगे वो हमारे चॉइस पे रहता है। तो जब भी आप 8 नंबर का या 15 नंबर का प्रश्न बनाएं तो एक बार पहले सोच ले कि किस प्रकार से उस चीजों को फ्रेम करना है। ठीक है जी। तो मिलेंगे हमारे चौथे वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार और जय छत्तीसगढ़।